चाणक्य अपने इस श्लोक में एक बड़ी सुंदर सी बात कहते हैं कि जो विद्या विहीन मनुष्य है, जो विद्या विहीन पुरुष है, उसकी क्या स्थिति है। तो बड़ा सुंदर सा उदाहरण है, जरा ध्यान से सुनिएगा। विद्या के बिना आपका जीवन कुत्ते की पूंछ के समान व्यर्थ है। तो क्या कुत्ते की पूंछ एकदम व्यर्थ है, बेकार है? आखिर पूंछ होती क्या है? पूंछ होती है, पूंछ जब आपकी कोई पूंछ ही ना हो, लोग कहते हैं ना कि हमारी कोई पूंछ ही नहीं है, पूंछ होनी चाहिए। कुत्ते की पूंछ टेढ़ी होती है और ऐसे टेढ़ी होती है कि जो उसका गुह्य स्थान है, जो उसका गुह्य गोपन स्थान है। यार पूंछ आप देखिए, गोपनीय स्थान जो होता है, गाय की भैंस के भी पूंछ होती है, तो पूंछ भगवान ने ऐसे बनाया है कि उसका अपना गोपित स्थान, जो छिपाने लायक स्थान है, वो छिपा रहता है। अब चड्डी बनियानी तो वो लोग नहीं पहन सकते हैं, पैंट शर्ट, लेकिन पूंछ ही उनका वस्त्र है जिससे वो अपना गुह्य गोपन कर लेते हैं। ना दिखाने वाली चीज को वो अपने पूंछ से ढके रहते हैं। लेकिन कुकुरा की पूंछ ऐसी होती है कि ना गुह्य गोपने शक्तम और ना चा दंश निवारणे। दो काम पूंछ के बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो वो गुह्य गोपन करता है, आपके लिंग इत्यादि को ढके रहता है, और दूसरी बात वो दंश निवारण करता है, मक्खी मच्छर को हाँक लेते हैं अपने से। ऐसे ही विद्या के बिना जीवन ऐसा है कि जैसे कुत्ते की पूंछ ना मच्छर हाँक पाए और ना ही गुह्य गोपन कर पाए। तो अर्थात आपका जीवन कुत्ते की पूंछ की तरह का जीवन ना हो जाए, इसलिए आपको विद्या पढ़नी चाहिए, इसलिए आपको ज्ञानार्जन करना चाहिए, इसलिए आपको पढ़ाई करनी चाहिए, इसीलिए आपको संस्कृत पढ़नी चाहिए, गणित पढ़नी चाहिए, विज्ञान पढ़ना चाहिए, इतिहास पढ़ना चाहिए। जीवन की विद्या कहीं से भी मिले, किसी प्रकार की कोई विद्या हो, उस विद्या अध्ययन में आपको लगना ही चाहिए। इस श्लोक को पढ़ाने का मतलब सिर्फ यही था कि भैया कुकुरी की पूंछ ना हो जाओ, वरना विद्या विहीन जो मूर्ख व्यक्ति होगा ना तो वो खुद की रक्षा कर पाएगा, ना खुद की रक्षा कर पाएगा और ना अपना भरण पोषण कर पाएगा। बुद्धिमान आदमी, पढ़ा लिखा आदमी अर्थात गुह्य गोपन करता है। विद्या से आप अपना चरित्र, आप अपनी जो ना दिखाने वाली चीज है, जो ना प्रकाशित करने वाली चीज है, जो नहीं बताने वाली चीज है, उनको छिपा लेता है। बुद्धिमान आदमी, जो पढ़ा लिखा आदमी होता है, विद्वान आदमी होता है, वो खुद की रक्षा करता है। विद्या खुद की रक्षा करने में समर्थ बनाती है, और विद्या आप पढ़े हैं तो भरण पोषण कर लेंगे। तो दंश निवारण करने का मतलब विद्या आपका दंश निवारण करती है, मतलब छोटे मोटे जो आपके ऊपर आक्रमण होते रहते हैं मक्खी मच्छरों की तरह, तो आप पढ़ा लिखा आदमी जो छोटा मोटा अटैक होता है उसके ऊपर छोटे मोटी दिक्कतें आती, छोटी मोटी आपत्तियां आती, छोटी मोटी विपत्तियां आती, छोटी मोटी परेशानियां आती हैं, उनको वो अपनी पूंछ, विद्या रूपी पूंछ से हाँक लेता है। अपनी विद्या रूपी पूंछ से वो अपने दंश का माने अपने ऊपर आने वाली छींटा कसी का, मच्छरों जैसी छोटी मोटी समस्याओं का समाधान खोज लेता है। ये है विद्या अध्ययन का फल। विद्या पूंछ है आपकी और विद्या से ही आपकी पूंछ होगी। जिसके पास विद्या नहीं उसकी कोई पूंछ नहीं, समाज में कोई पूंछ नहीं, राष्ट्र में कोई पूंछ नहीं, आपके घर द्वार में कोई पूंछ नहीं। पूंछ किसकी होती है? आप देखना, पूछना पूछना सबसे कि भैया पूंछ किसकी होती है। अरे भाई, विद्या की पूंछ होती है, ज्ञान की पूंछ होती है, पूजा पूंछ की होती है, है? पूंछ।